वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फते आज जा आपां विच्चार करांगे अम्रित वेडा वैसे ता प्रमात्मानू याद करन वासते कोई भी टाइम नहीं जदो मरजी आपां प्रमात्मानू याद करिये बैठके उसनी याद विच जोड जाईये ते उनु चितो पहर याद कर दे रहे पर गुरुबाणी विच किस वेड़े नु किहा गया है इस ते आज़ापा विचार कर दे हा गुरु ग्रंद साहे विच केड़े वेड़े नु जादा महत्तव दिता गया है इस ते आज़ापा विचार करांगे सारे ही मजबान देविच राब्दा सिम्रन करन ते वड़ा जोर दिता गया है अते उसनू याद करन लई अलग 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 तरीके दसे गए ते समावी निश्चित कीते गए हन उननू अलग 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 नाम भी दिते गए हन जिमें इसलाम देविच पांजन वाज़ा हिंदू तरम विच संध्या वेळा ते ब्रह्म मुहरत ते इसाई मात विच मौरनिंग प्रेयर आदी पार सेख तरम विच गुरू साहिब जी ने प्रभूदी वड़ियाई लई जो सब तो वदिया समा निश्चित कीता है वो है रात दा चौथा पहर ते उसनू नाम दिता है अमरत वेळा पाव वो समा जो अमरत वर्गा है जदों जो ग्यासू ने अमरत वाणी ना जोड के अमरत बढ़ जाना है ते अमरत दा अर्थ है जो अमर करदवे पाव आत्मिक जीवन प्रदान करे जो अमरत वेड़ा है उस समा है जदों सिख ने आत्मक जीवन देन वाले नाम अमरत नाल जोड के आत्मक जीवन प्राप्त करदे होए अमर अकाथ अमुल अजूनी अबै अजय ते अवनासी प्रमात्मा विच लीन हो जाना है अमरत वेड़े उठके वाहिगरू गुर मंतर ते मूल मंतर दा सिम्रण नितनेम दिया भाणिया दा पाठ करन लई गुरू साहिब जी दा हर एक सिख लई हुकम है ते जेड़ा सिख गुरू साहिब जी दे इस हुकम दी पालना नहीं करता उपने आपनों बेशक सिख खखे जवे पार गुरू साहिब जी उसनों अपना सिख परवान नहीं कर दे गुरू साहिब जी सिख दिया निशानिया इस तरह दस्ते हन। पर्मात्मा ने उसनों नहीं पुलाया है पाव उसनों देख रहा है ते अंतसमे उसने अजहे मनुख दे नाम नू पलाउन दा दोश लाके उसनों दोशी बनाके सजा देनी है। पगत ची दे बचन हान फरीदा पिछल रात ना जाग्यों हैं जीव दड़ों मोयों हैं जेते रब विसारेया ता रब ना विसरेयों हैं। जब जी साहिव दा पावन वाणी दी चौथी पौड़ी विसरी गुरु नानक देव जी फरमाओ दे हन कि साव जीव परमातमा अग्ये अर्दासा करके संसारिक पदार्थ मंग दे हन। ते परमातमा साव नू दातामी दिन्दा है। गुरु साहिव जी फिर एक सवाल पैदा कर दे हन। कि जदों साटे कोर साव कुछ परमातमा दा दित्ता होया है। फेर असी ओसग्ये की पेट रखिये। जिसनार सानु उस्ती पर संता मिले। क्योंकि उस्ती ही दित्ती होई माया या होर बस्तुआ नू उसग्ये पेट करना विच्ता कोई वड़िया ही नहीं है। गुरू साहिब जी फिर सवाल कर दे हन की मुधों के हो जै बोल बोलिये। जिन्ना नू सोनके परमातमा साटे नाल प्यार करे। तां गुरू साहिब जी फिर आप जीनू जवाब दिन्देहान की साटे कोड परमातमा नू परसं करन्दा 21 साधन है। उए अम्रत विड़े उठके सच्चे नाम दुवारा गुर्बानी दुवारा परमातमा दी वड़े आई अते उस दे गुणा दी विचार करनी। गुरू साहिब जी फिर मों देहान की परमातमा नू परसं करन्दा इस तों लावा होर कोई रस्ता या साधन नहीं जो साधे कोड है। जेड़े अम्रतविडे उठके शनान करके प्रबुधे गुंडा गायन कर देहन ओ प्रबुधी बख्षश नाड परमातमा नू काटकट विच वस्या होया महसूस कर देहन। पाव उनानू परमात्मा जर्रे जर्रे विच वस्या होया नजर आउंदा है। अम्रत वेड़े जो ए महांता गुरु साहिव ने दसी हैं इसता कारण ए है कि एकता सारी रात सौन तो बाद आदमी दा थके माला जान्दा है। ते ओना आतो के बिल्कुल तरो ताजा हो जान्दा है। नेंदर भी पूरी हो चुकी होंदी है। उस लेड़े आर पार गड़ियां, मोटरा, बच्चेयां या जानवरां, आदीदियां वाजां दा कोई शोर शुराबा नहीं होंदा। बड़ा सोहावना दे शांट महीं वाता वरण होंदा है। कम्मा करान दा भी कोई च मिला नहीं होंदा। जो एहो सो एहो जाई समय प्रभू दा नाम जपन नाड सोरत सबाबिक ही उसते नाम विच जोड़ दी है। ते गुरबानी दा गयन करन नाड आनंद तेरा स्प्राप्त होंदा है। चोथे पाश्य श्री गुरु रामदास जी दे वच्चन हाने हारतान अम्मरत वेड़ा का वीजया पग्द खाये खर्च रहे निकुटे नाहीं। पाव अम्मरत वेड़े वीजय नाम रूपी तन विच जेहां वादा होंदा है कि फिर कदे भी तोट नहीं होंदी। पार जैसी अम्मरत वेड़ा खुझा के वाद वीच चड़े देन पाठ करांगे ता उहों अनांद ते रास नहीं मान सकांगे जो अम्मरत वेड़े मान सकते हां। फेर ता उगल बन जांदी है कि पंजाबी दाई का खान है वेड़े दी नवाज को वेड़े दियां टक्रां। सो बाद विच ता टक्रा मारण वाड़ी ही गल बहुंदी है। इसले सानू कदे भी अम्मरत वेड़ा खुझा उना नहीं चाहिदा। ते एस दी संबाल करद्या हो यां प्रभुदी वक्षिष दे पात्र वढ़ना चाहिदा है। जदों पाई मरदाना जी पहली वार गुर नानक देव जी कोड आए। सान्ता उनने पाई मरदाना जीनू तिन उपदेश दित्ते सान। वाल नहीं कटोने, अम्रत वेड़े दी संबाल करनी, लोड बंदा दी साहिता करनी। एवें गुरु जी अपने जीवन पार दे साथी पाई मरदाना जीनू अम्रत वेड़ा संबालन दी तककीद करदया होयां अम्रत वेड़े दी महांता नू सपस्ट कीता। संत अतर सिंग जी महराज मस्तु आने वड़े वड़ें, नू एक वारी किसे जग्यासू ने सवाल कीता कि संसार विच शान्ती की में आ सकती हैं। ता संत जी ने जवाब दिता कि जिस दिन सारे इंसान अम्रत वेड़े दिसंबाड करना शुरू कर देंगे, उस दिने संसार स्वर्ग बन जाएगा। संत जी अम्रत वेड़े दे नितनेम ते बड़ा जोर दिया कर दे सन। संत जी ने उग्य राजने तीक मस्टर तारा सिंग जी नु neur师 पुछया, कि नितनेम निव्दा है कि नहीं मास्टर तारा सिंग जवाब दिता कि महाराजी कदी कदाई नागा पैजनदा है। संत जी ने इलाही रंगत विच आख्या नितनेम सिखदा इलाही पुंजी है तौलत तेख जानना है इस विच कदे भी नागा नहीं पेना चाहिए दा संत जी दे इना बचना दा मास्टर तारा सिंग ते बड़ासर होया ते उह आखन लगे महराज जी रुजेम्या कारण कई बारी नागा पेजन्दा है पर आज तूं आप जी दे नाण वादा करदा हां जिस दिन नागा पया उस दिन कुछ भी नहीं खामाँगा पीवाँगा रात नू सौन लगयां सोहिले सावदा पाठ करके गुरु अग्गे अम्रत वेले दी संबाल लई अरदास करके सोना चा करिये ता गुरु साहिब दी बक्षिश नाड अम्रत वेले जाग जरूर आजन्दी है सो गुरु अग्गे वेले दी संबाल लई अरदास करदे ही रहना चाहिदा है ते कदी ना कदी उस वाहिग्रु दे चर्णा विच्च साड़ी अरदास जरूर परवान हुन्दी है बक कि अपने मानदी गल है जे अपा उस गुरु नाल जुड़ना चाहने है जे उनिया खुशियां प्राप्त करना चाहने है जे अपानू लगदा है भी जो कुछ सानू दिता होया है उस पर मातमादा दिता होया है ते असी उदा तनवाद करना है फेर ही असी उस वाहिग्रु नारज़ जोड सकते हैं, टे सब तों वड़ी गल है, जे साथे उत्ते हो सती रह्मत है, जे साथे उत्त वो सती आख है, सानुवा वेखता है, असी उत्ति निगाविच्छा, ता फेर ही ए वक्षिस साथ होते हो FAR जीवां नाम वाले पसे तुरना ते नाम नाण जुडना इस काड़ोग विच्छ चब तो उखा कम है जो असी नहीं कर सकते ते जो इस कम नूँं कर दे हन जो अमरत वेला समभाद लिन्दे हन ओह कर्मा माड़े हन सो आपां भी कोशिश करिए अपना फर्ज है कि आपां भी उस वाहिग्रु अग्गे जोद्री करिए कि सानु भी अम्रित विले दी संबार दा बल वक्षन वाहिग्रु जी सार्यानू बल वक्षन ते आपां उस वाहिग्रु दा शुक्राना करिए जो दाता उसने सानु दित वाहिग्रु जी का खालसा वाहिग्रु जी की फते याहिग्रु जी की फते की जी की जी का खालसाए टी मीथ्रु जी की ते वारोpis in the water